OpenCourse में आपका स्वागत है। आज सॉल्व करेंगे SSC CGL 2020 का 13 August shift 3 वाला पेपर। तो शिफ्ट 1 और शिफ्ट 2 दोनों हम पहले सॉल्व कर चुके थे, आज देखेंगे शिफ्ट 3 को। शिफ्ट 3 में एक चीज जो खास हम देखने को मिली वो थी कि इसमें एक भी डेटा इंटरप्रिटेशन का सवाल नहीं था, तो कोई भी डीआई सेट नहीं था, सिर्फ अरिथमेटिक और एडवांस के ही यहाँ पे क्वेश्चंस थे। ये जो सेशन है इसका पीडीएफ मैं अपलोड कर दूंगा टेलीग्राम के चैनल पे, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। शुरू करते हैं इस वीडियो को। एक एक करके सारे सवाल हम देखते चलेंगे, कैसे हम चीज़ों को फास्ट अप्रोच रखें वो सीखेंगे, और क्या-क्या इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है उनके अंदर जो हमें अपनी रेगुलर क्लासेस में सीखना है और एग्जाम के दौरान लगाना है, वो सब चीज़ें भी देखेंगे। पहला सवाल सिंप्लीफिकेशन बेस्ड सवाल है, तो बोर्डमास रूल स्टैंडर्ड यहाँ पे लगेगा। ब्रैकेट पार्ट में देखें तो नेस्टेड ब्रैकेट में सबसे अंदर वाला हिस्सा ये आता है, तो डिवाइड है तो ये हो जाएगा पाँच, फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, इतना हिस्सा बीस देगा। यहाँ पे फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी है, मतलब ये वाला हिस्सा माइनस ऑफ फाइव हो जाएगा। अब इस वाले हिस्से को अगर देखें टू ऑफ थ्री है, मतलब ये बन जाएगा छः, अट्ठारह है, छः से डिवाइड करेंगे तो ये मुझे देगा तीन, थ्री माइनस माइनस ऑफ फाइव, मतलब ये टोटल मुझे देगा प्लस ऑफ एट ब्रैकेट में। अब यहां पे माइनस है तो सेवन माइनस एट मतलब माइनस वन, माइनस वन को माइनस ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस ट्वेंटी, और यहां पे फोर्टीन है तो उसे जोड़ देंगे thirty four. Option number D होगा मेरा correct answer. Question number two, a circle touches four sides of quadrilateral ABCD whose sides, चारों साइड हमें दी हैं, तीन की हमें वैल्यू दी है, चौथी साइड की हमें वैल्यू निकालना है। स्टैंडर्ड क्वेश्चन टाइप है। अपोजिट वाली जो साइड होती हैं उनका सम का पेयर बनता है। कहने का मतलब अगर मैं डायग्राम ड्रॉ करके आपको बता दूं, सर्कल है और इस पर बनाना है क्वाड्रिलेटरल इस तरह से। अब इसको नाम अगर देते चलें ए बी सी डी, तो स्टैंडर्ड प्रॉपर्टी चलती है कि जब भी सर्कल आपका अंदर बनेगा क्वाड्रिलेटरल के अंदर और चारों साइड को टच करता हुआ बनेगा, तो ए बी प्लस उसके अपोजिट है सी डी, ये बराबर होता है बी सी प्लस इसके अपोजिट है ए डी। स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, बस यही यहाँ पे लगाना था। ए बी की वैल्यू दी है 8.4, सी डी की वैल्यू दी है 5.6, बी सी की वैल्यू दी है 9.8 और ए डी की वैल्यू तो निकालनी है। 0.6 इसे दे दें तो 9 बन जाएगा, 9 और 5 14, 9.8 प्लस ए डी, तो 14 में से अगर 10 घटा दें तो 4, 0.2 ऐड कर दें तो 4.2, ए डी की वैल्यू मिल जाएगी यहाँ से 4.2। ऑप्शन नंबर बी होगा correct answer. Question number 3, algebra का स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। ये आपको एक्सप्रेशन दिया है, इसकी आपको वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा है टू एक्स का क्यूब बन रहा है और यहाँ पे एक्स का क्यूब बन रहा है। इस वाली इक्वेशन को मैं पहले तो रीअरेंज करूंगा, तो एक्स से डिवाइड कर देते हैं, ये हो जाएगा two x minus one upon x minus eight बचेगा, राइट हैंड साइड पे ले जाएंगे तो वो बन जाएगा प्लस का 8। अब क्यूब चाहिए तो इसका मैं क्यूबिंग करूंगा, इस वाले पार्ट को क्यूब करेंगे तो ये मुझे दे देगा eight x cube minus one upon x cube, इतना वाला हिस्सा, minus three a b a plus b, तो वहां पे मुझे मिलेगा 3 मल्टीप्लाई बाय ए बी करेंगे तो 2 और ए माइनस बी, चूंकि माइनस वाली टर्म थी तो यहाँ पे हो जाएगा 8, और ये बराबर होगा 8 का क्यूब करना है मतलब 512, ये हो जाएगा सिक्स, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, इस तरफ जाके प्लस हो जाएगा तो 512 में 48 को जोड़ देंगे, ये हमें देगा 560। ऑप्शन नंबर ए होगा यहाँ पे करेक्ट। क्वेश्चन नंबर 4, एबीसी है, उनके बीच में कुछ पैसे आपने डिवाइड किए हैं, एवरेज जो उनका अमाउंट है वो आ रहा है, जो अमाउंट जो एवरेज है वो है 4520। Average of the amounts with them is ये, मतलब अगर इसको मैं 3 से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे टोटल अमाउंट की वैल्यू पता चल जाएगी। अब ए का जो है वो इतना परसेंट ज़्यादा है बी से और इतना परसेंट ज़्यादा है सी से, मतलब यहाँ पे ए और बी और ए और सी इनमें रिलेशनशिप मिल जाएगा, रेशो मिल जाएगा, रेशो मिल जाएगा तो उसे मैनिपुलेट करके ए बी और सी इनका मुझे रेशो मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो मेरा काम है कि ए बी और सी इनके बीच में मुझे रेशो मिल जाए, रेशो मिल जाएगा तो टोटल वैल्यू मुझे यहाँ पे पता है, ये मल्टीप्लाई बाय 3, वहाँ से फिर जो पूछा होगा वो मैं निकाल सकता हूँ। पहला काम है रेशो निकालना। ए और बी में क्या होगा, ए टेन होल टू बाय थ्री परसेंट ज़्यादा है बी से। अब इस वाले परसेंट को अगर मैं देखूं तो ये है thirty two divided by three.
परसेंट का साइन है तो यहाँ पे हंड्रेड लगा लेते हैं। चार से डिवाइड करें, ये जाएगा आठ बार, ये जाएगा पच्चीस बार, मतलब आठ बटे पचहत्तर। ये तो रेशो निकला, लेकिन ए बी से इतना परसेंट ज़्यादा है। इसका मतलब अगर मैं ए और बी में रेशो लिखूंगा, बी को अगर मैं 75 मानूं तो ए को क्या करना पड़ेगा, 75 प्लस एट करना पड़ेगा। तो 10 जोड़ दो तो 85, दो घटा दो 83। ए और बी में रिलेशनशिप मिल गया। वैसे ही ए और सी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे 33.13, मतलब ये तो स्टैंडर्ड रेशो हो गया, वन थ्री होता है, वन बाय थ्री होता है ये, लेस देन सी, तो वन बाय थ्री लेस निकालना है तो ये हो जाएगा टू बाय थ्री। ये दोनों रेशो मुझे मिल गए, लेकिन इस वाले रेशो में ए की वैल्यू ये है, इस वाले रेशो में ए की वैल्यू टू है, तो यहाँ पे मुझे करना पड़ेगा रेशो मर्ज। रेशो मर्ज करने के लिए क्या करूँगा, इसे अगर मैं ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई कर दूं, इसे मैं ऊपर नीचे 83 से मल्टीप्लाई कर दूं, तो ए की वैल्यू दोनों जगह अब सेम हो जाएगी। इसी चीज़ को यहाँ पे नीचे लिख लेते हैं। ए का जो रेशो रहेगा वो होगा सिक्सटीन सिक्स is to B हो जाएगा वन फिफ्टी, सी कितना हो जाएगा एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और यहाँ पे नाइन। ए बी सी इनके बीच में मुझे रेशो मिल गया। टोटल वैल्यू यहीं से मैं निकाल लेता हूँ कितनी होगी। तो अगर टोटल देखें तो नौ और छः पंद्रह, कैरी जाएगा एक, तो पाँच और पाँच दस और छः सोलह, कैरी जाएगा एक, तीन चार पाँच, five sixty, five sixty five total value हो गई। इसका मतलब फाइव सिक्सटी फाइव करस्पॉन्ड करेगा किसे, ये वैल्यू मल्टीप्लाई बाय थ्री। मुझे क्या निकालना है, बी का शेयर कितना है, तो वन फिफ्टी किसे करस्पॉन्ड करेगा। सिंपल यहाँ पे यूनिटरी मेथड लगेगी। इसका मतलब one fifty out of five sixty five multiply by four five two zero, four five two zero, ये तो एवरेज था, तीन से मल्टीप्लाई कर दो टोटल वैल्यू मिल जाएगी। पाँच से सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये हो जाएगा थ्री जीरो, पाँच से हो जाएगा एक, एक और तीन। अब नंबर तो हमारे टोटल नेचुरल नंबर आ रहे हैं, मतलब ये इससे कटना चाहिए। तीन चार पाँच, तीन से तो नहीं कटेगा, ये वैल्यू बची तो चार आ रहा है, चार को अगर यहाँ मल्टीप्लाई करूँ मैं तो बारह पाँच और चार, हाँ ये चार बार जा रहा है, फोर जीरो, ये हो जाएगा नाइन्टी इंटू फोर्टी मतलब छत्तीस और दो जीरो, छत्तीस सौ। ऑप्शन नंबर सी होगा यहाँ पे करेक्ट। अगला सवाल ये है हमारा ट्रिग्नोमेट्री बेस। तो ये हमें दिया है थीटा 0 से 90 डिग्री के बीच में होना चाहिए और इसकी मुझे वैल्यू निकालनी है। तो अगर किसी तरह से थीटा पता चल जाए तो इस वाले एक्सप्रेशन की वैल्यू मुझे मिल जाएगी। पहले एक्सप्रेशन से थीटा की वैल्यू निकालनी है। अब इसे अगर देखें तो या तो 30 या 45 या 60, ये हमारी नोन वैल्यूज़ हैं। यहाँ पे रूट थ्री आ रहा है, अगर मैं इसकी जगह 60 डिग्री पुट करूँ तो रूट थ्री यहाँ पे होगा, यहाँ पे भी रूट थ्री हो जाएगा, तो ये मेरा कटेगा नहीं। नेक्स्ट रूट थ्री मुझे हटाना है तो अगर मैं यहाँ पे 30 डिग्री पुट कर दूँ तो ये बन जाएगा 3 मल्टीप्लाई बाय टेन थर्टी होता है वन बाय रूट थ्री, ये बराबर हो जाएगा two root three multiply by sine thirty होगा वन बाय टू, तो रूट थ्री यहाँ पे बन जाएगा, टू कट जाएगा, मतलब <coughs> लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों बराबर हो जाएंगे। तो थीटा की वैल्यू कंफर्म है कि 30 डिग्री ही होगी। इस 30 डिग्री को इस वाले एक्सप्रेशन में पुट करेंगे तो ये बन जाएगा 60, साइन 60 होता है root three by two, square करना है मतलब two multiply by three by four minus cos three into thirty ninety, ये जीरो होता है तो आगे कैलकुलेट नहीं करना है, ये देगा मुझे three by two, option number B. Area किसी सर्कुलर पार्क का इतना दिया हुआ है, 3.5 मीटर वाइड उसके जो एक उसके आसपास पाथ है वो बना हुआ है पार्क के। एरिया निकालना है उस पाथ का, मतलब कॉन्सेंट्रिक सर्कल जैसे बनेंगे। एक छोटा सा अगर यहाँ पे डायग्राम बना दूं, ये है और उसके अंदर इसे थोड़ा सा एडजस्ट करके कॉन्सेंट्रिक बना देते हैं कुछ इस तरह से। अब अगर देखें विड्थ जो है, यहाँ पे विड्थ जो है, कलर चेंज कर देता हूँ, इतना हिस्सा ये तो मुझे दिया हुआ है 3.5 है। दूसरा अगर मैं यहाँ पे देखूँ छोटा वाला जो है उसको अगर मैं आर रेडियस मानूं, बड़े वाले की अगर मैं कैपिटल आर रेडियस मानूं तो capital R minus small R 3.5 के बराबर होगा। बस ये वाला एरिया मुझे चाहिए जो बाहर यहाँ पे रिंग का एरिया निकलता है, तो उसका स्टैंडर्ड फॉर्मूला होगा pi bracket capital R square minus small R square, तो वहाँ पे ए प्लस बी का मेरा फॉर्म बन जाएगा। और सबसे पहले मुझे स्मॉल are की वैल्यू निकालनी पड़ेगी जो यहाँ से मिलेगी। तो twenty two by seven R square बराबर होगा one two four seven four के। सिंप्लीफाई करते हैं, 11 से ये बन जाएगा 9 और 9 कटना कटेगा पूरी तरह से एक बार, फिर यहाँ पे एक बार, फिर 37 हो जाएगा तो 3 बार और 44 हो जाएगा 4 बार। 2 से काट दें तो 5 बार, 6 बार और 7 बार।
आर स्क्वायर की अगर यहाँ पे बात करें तो फाइव सिक्स सेवन आ रहा है और एक सेवन यहाँ पे आ रहा है, तो इसको अगर ब्रेकअप करें तो सात से सेवन मल्टीप्लाई बाय सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स और वन, और जो नीचे वाला सात था यहाँ पे लिख देते हैं, इसका अंडर रूट लेंगे तो आर की वैल्यू मिलेगी सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री। स्मॉल आर की वैल्यू मुझे मिल गई, कैपिटल आर की वैल्यू अगर मैं आपसे पूछूं तो उसमें थ्री पॉइंट फाइव आप ऐड कर देंगे, ये हो जाएगा sixty six point five. Capital R small R दोनों मिल गया। अब एरिया निकालना है तो ट्वेंटी टू बाय सेवन, अब इस पाथ का एरिया निकालेंगे जो रिंग है उसका, bracket R square capital R square minus small R square, तो A plus B A minus B का वो फॉर्म बन जाएगा। तो ए प्लस बी में क्या होगा, इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा बारह नौ पॉइंट फाइव। फिर दूसरे में capital R minus capital capital R minus small R करना है तो वो थ्री पॉइंट फाइव के बराबर ही रहेगा, थ्री पॉइंट फाइव। सिंप्लीफाई करें, पैंतीस दिख रहा है तो इसे बना देंगे जीरो पॉइंट फाइव। अब इतना मुझे कैलकुलेट करना है, यहाँ पे ग्यारह है, यहाँ पे पॉइंट फाइव दो है, तो एक काम करते हैं यहाँ पे इलेवन कर देते हैं, दो मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मेरा पूरा बन जाएगा मल्टीप्लाई बाय वन। अब ग्यारह से इसे मुझे मल्टीप्लाई करना है तो ये तो हो गया आसान, one two nine five, one two nine five, पाँच चार एक दो एक चार और एक, डेसिमल है तो यहाँ पे लगा देंगे one four two four point five. Option number A होगा यहाँ पे correct. Question number seven, ABC triangle दिया है जहां पे एंगल सी 90 डिग्री है, क्यू मिड पॉइंट है बीसी पर। तो पहले तो यहाँ पे डायग्राम बनाते हुए चलते हैं। राइट एंगल ट्रायंगल है, जो जो लिखा है वो यहाँ पे लिख देंगे, ये 90 हो जाएगा, यहाँ पर ए मान लेते हैं, यहाँ पर बी मान लेते हैं, क्यू यहाँ पे मिड पॉइंट दिया हुआ है, तो अगर मैं ए से लेके क्यू को कनेक्ट कर दूँ तो ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा छोटा सा, और एक बाहर तो बन ही रहा है। ए बी की लेंथ 10 सेंटीमीटर दी है तो ये हो गई 10 सेंटीमीटर। ए सी टू रूट टेन दिया है, ए सी यहाँ पे है टू रूट टेन सेंटीमीटर। मुझे निकालना है ए क्यू की लेंथ, ए क्यू की लेंथ निकालनी है। ये मिड पॉइंट है तो ये और इसके बराबर है, मतलब पहले तो मैं पाइथागोरस थ्योरम लगा के बड़े राइट एंगल ट्रायंगल में बी सी की लेंथ निकालूंगा, वो निकलेगी दस का स्क्वायर सौ माइनस दस और चार चालीस, मतलब साठ। साठ को मुझे मैं लिख सकता हूँ फोर इंटू फिफ्टीन, इसका अंडर रूट लूंगा तो two root fifteen. Total length C से लेके भी टू रूट फिफ्टीन है, ये दोनों बराबर हिस्से हैं तो एक हिस्सा हो जाएगा अंडर रूट ऑफ फिफ्टीन। अब ए क्यू की लेंथ निकालनी है तो वापस पाइथागोरस थ्योरम लगा दूंगा यहाँ पे मैं, दस और चार चालीस प्लस पंद्रह का इसका अंडर रूट फिफ्टीन का स्क्वायर फिफ्टीन फिफ्टी फाइव, इसका अंडर रूट ले लेंगे तो ए क्यू की लेंथ मिल जाएगी, Option number A।
कॉस्ट प्राइस किसी आर्टिकल की दो सौ अस्सी रुपये है, शॉपकीपर उस पर सोलह परसेंट का डिस्काउंट देता है और उसके बाद भी बीस परसेंट का उसे गेन होता है, तो मार्क प्राइस निकालना है। सिंपल सा इफेक्ट मेथड वाला जो हमने अपनी क्लासेस में सीखा हुआ है। Mark price upon cost price दो सौ अस्सी लिख लेंगे। डिस्काउंट इफेक्ट सोलह परसेंट का डिस्काउंट है तो इसका इफेक्ट कितना होगा, एट्टी फोर अपॉन हंड्रेड, तो सौ में से सोलह आपने घटा दिया तो चौरासी। गेन कितना दिया उन्होंने, बीस परसेंट, बीस परसेंट गेन, बीस परसेंट का मतलब होता है वन बाय फाइव, गेन है तो six by five, six divided by five. इसे सिंप्लीफाई करना है, अट्ठाईस है यहाँ पे चौरासी सात से कर लेते हैं, फोर जीरो सात से एक बार, दो बार, चार से ये दस बार, ये तीन बार, तीन से ये दो बार, पाँच था तो इसे दो बार कर दो, टू इंटू टू फोर, और फिर उसमें हंड्रेड मल्टीप्लाई करना है, मतलब चार सौ। ऑप्शन नंबर ए होगा यहाँ पे करेक्ट। क्वेश्चन नंबर नाइन, ए और बी किसी काम को अट्ठारह और तीस दिन में अकेले कर लेते हैं, वो लोग पाँच दिन तक काम करते हैं और फिर सी बचा हुआ काम करता है। तो पहले तो इस अट्ठारह और तीस को देख लेते हैं। अट्ठारह और तीस, इसका अगर मैं एलसीएम लूँ तो छः तो कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे अट्ठारह से तीन बचेगा, तीस से पाँच बचेगा, मतलब जो मेरा टोटल वर्क है वो होगा three multiply by five multiply by six. ये मेरा निकला टोटल वर्क। अब मैं एफिशिएंसी निकाल लूंगा ए की और बी की। ए को कितना अट्ठारह दिन लगते हैं, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, पाँच बचा यहाँ पे लिख देंगे। बी को तीस दिन लगते हैं, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तीन बचा यहाँ पे लिख देंगे। कंबाइंड इनकी कितनी एफिशिएंसी है, आठ की एफिशिएंसी है। इस आठ की एफिशिएंसी से इन लोगों ने पाँच दिनों तक काम किया, तो फाइव एट ज़ा फोर्टी यूनिट्स तो इन्होंने काम कर लिया। ओरिजिनल काम था कितना, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी इंटू थ्री नाइन्टी, नब्बे तो टोटल काम था, चालीस यूनिट कर लिया, मतलब काम अब मेरा बचा पचास यूनिट का। अब इस पचास यूनिट काम को सी पंद्रह दिनों में कर लेता है, तो पंद्रह से डिवाइड कर देंगे तो सी की मुझे एफिशिएंसी मिल जाएगी, पाँच से तीन बार, पाँच से दस बार, टेन इज टू थ्री। इसे हटा देता हूँ, यहाँ पे सी की एफिशिएंसी लिख देते हैं टेन अपॉन थ्री। इतना सब कुछ निकल गया। अब ए और सी मिलके फाइव बाय सिक्स पार्ट कंप्लीट का कितने दिनों में कर लेंगे वो मुझे निकालना है। तो पहले तो एफिशिएंसी देखनी पड़ेगी ए और सी की, तो पाँच प्लस टेन बाय थ्री, पंद्रह और दस पच्चीस बटे तीन, ट्वेंटी फाइव बाय थ्री तो उनकी कंबाइंड एफिशिएंसी आ गई। टोटल वर्क कितना है, रेड से यहाँ पे लिख लेते हैं नाइन्टी, उसका कितना हिस्सा करना है five by six, five by six से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको एफिशिएंसी से डिवाइड कर देंगे, मतलब तीन ऊपर चला जाएगा, पच्चीस नीचे रह जाएगा। ये टोटल मेरा बन गया। अब इसे सॉल्व करना है तो ये हो जाएगा।
पाँच बार, तीन से इसे कर दो दो बार, ये हो जाएगा दस, जीरो काट देगा तो नौ बचेगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे मेरा आंसर हो जाएगा। Question number ten, ABC triangle ABC similar दिया है ट्रायंगल डीईएफ के। एबीसी का एरिया दिया है, डीएफ का एरिया दिया है, बीसी लेंथ दी है, तो ये सिमिलर है तो बीसी लेंथ दी है और ईएफ पूछा है तो वो भी सिमिलैरिटी फॉलो करेंगे। एरिया सिमिलर ट्रायंगल्स में उनके साइड के रेशो के स्क्वायर में चलता है, तो यहाँ पे अगर दिया है 13.5, दोनों का एरिया में डिवाइड कर रहा हूँ, रेशो ले रहा हूँ सिंपली उसका, तो third one third one three five लिख लेते हैं, पॉइंट फाइव को नीचे टेन लिख लेते हैं, यहाँ पे चौबीस दिया है, इसका अगर मैं अंडर रूट ले लूँ तो वो बराबर होगा उनके साइड के रेशो के बराबर। आ, ये दिया है three point one five, E F को मान लेते हैं एक्स, कितना पार्ट मुझे सिंप्लीफाई करना है, पाँच से ये जाएगा दो बार और फिर सात बार, पाँच से ये जाएगा दो बार, तीन से ये जाएगा नौ बार, ये जाएगा आठ बार, ऊपर हो गया नौ, नीचे हो गया सोलह, मतलब इस अंडर रूट से मुझे यहाँ पे मिलेगा थ्री बाय फोर बराबर three point one five divided by x. Three से सिंप्लीफाई करें तो ये एक पॉइंट ज़ीरो और फिर पाँच, चार मल्टीप्लाई करेंगे तो बीस, मतलब पॉइंट टू और यहाँ पे four, four point two, option number D होगा यहाँ पे correct. Question number eleven, Atul purchase bread costing बीस रुपए and gave a hundred rupee note. सौ रुपए का नोट दिया, बीस रुपए की जो ब्रेड थी, शॉपकीपर ने बैलेंस मनी तो अस्सी रुपए उसको लौटाए दो, पाँच और दस के सिक्कों में। अगर उन सिक्कों की जो रेशो है, नंबर ऑफ कॉइन्स का जो रेशो है वो फाइव फोर वन है, तो पाँच रुपए के कितने सिक्के थे ये हमें निकालना है। स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। सबसे पहले यहाँ पे नंबर लिख लेते हैं फाइव फोर और वन का रेशो यहाँ पे चल रहा है, कलर चेंज कर लेते हैं। इस रेशो को मैं कन्वर्ट करना चाहूँगा वैल्यू की टर्म में, क्योंकि मुझे अस्सी रुपये वैल्यू दी हुई है। पाँच सिक्के हैं, दो रुपये एक की वैल्यू है, है ना, रेशो के टर्म में जस्ट देख रहे हैं, तो five into ten, five into two ten, four into five twenty, one into ten ten, तो रेशो निकलेगा वन टू वन का। ये वैल्यू की टर्म में रेशो मिल गया, तो सबको जोड़ दें तो चार आ रहा है। चार करस्पॉन्ड कर रहा है उस बैलेंस अस्सी रुपए को, एक यूनिट करस्पॉन्ड करेगा बीस रुपए को। मुझे निकालना है पांच रुपए के कितने सिक्के थे, तो पांच था इस पे, मतलब दो की वैल्यू कितनी होगी चालीस, तो चालीस रुपए तो हैं, पांच पांच के सिक्के हैं तो पांच से डिवाइड कर दो, मतलब आठ, आठ सिक्के होंगे। Option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, वापस बोर्ड मास रूल लगा देंगे यहाँ पे, तो ब्रैकेट देख लेते हैं, उसके अंदर नेस्टेड ये वाला आ रहा है, तो पहले इस हिस्से को देख लेंगे। ये मुझे देगा माइनस ऑफ फाइव, थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे छः, यहाँ पे माइनस साइन है तो प्लस हो जाएगा, मतलब इतना हिस्सा तो मुझे ग्यारह दे रहा है, ये हो गया। अब इस बड़े वाले स्क्वायर ब्रैकेट में आते हैं, तो फोर ऑफ इलेवन, पहले इसे सॉल्व करना पड़ेगा, ये हो जाएगा फोर्टी फोर, इलेवन से डिवाइड करना है, मतलब ये मुझे देगा वन बाय फोर, इतना पता चल गया। अब इस वाले हिस्से को देख लेते हैं, मतलब इतना अपन ने देख लिया, इसको हटा दो। नाइन थ्री पहले डिवाइड करेंगे तो तीन हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई करेंगे छः हो जाएगा, ये वाला हिस्सा छः के बराबर है। अब डिवाइड करना है पहले, तो छः को इससे डिवाइड करना है तो छः नीचे आ जाएगा, one upon four into six, इतना पूरा हिस्सा हमने देख लिया। अब आते हैं इतने हिस्से में, ninety divided by twenty of six, तो ट्वेंटी ऑफ सिक्स आ रहा है। नीचे अगर मैं लिख लूँ ninety upon twenty multiply by six यहाँ पे लेना पड़ेगा, फिर मल्टीप्लीकेशन का साइन आएगा और one upon four multiply by six, zero यहाँ पे हटा दो, तीन बार, ये दो बार, तीन से वापस से ये दो बार, ये चार है और ये आठ है, एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो one upon thirty two, option number B हो गया करेक्ट। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एवरेज का सवाल है। The average of eleven numbers fifty six दिया है, पहले तीन नंबरों का एवरेज फिफ्टी टू है, अगले पांच नंबरों का एवरेज साठ है, तो पाँच तीन आठ हो गए, तीन नंबर बचे होंगे, तो नौवां दसवां तीन और एक ज़्यादा है ग्यारहवें नंबर से, एवरेज निकालना है नाइन्थ और इलेवेंथ नंबर का, तो इसको सब मिटा देते हैं। इस तरह के सवाल को अगर नॉर्मल तरीके से आप सॉल्व करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, तो यहाँ पे बेस्ट होता है कि हम यहाँ पे लगाएं डेविएशन मेथड को। कैसे लगती है वो मैं बताता चलता हूँ। ग्रुप का एवरेज है फिफ्टी सिक्स, तीन नंबर हैं, उनका एवरेज कितना है फिफ्टी टू, ग्रुप का एवरेज से कितना कम है, चार कम है, एवरेज की टर्म में माइनस फोर कम है, वैल्यू की टर्म में क्या होगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, माइनस का साइन है तो माइनस ट्वेल्व, वैल्यू बारह कम है, ठीक। अब अगला है पांच नंबर है, उनका एवरेज है साठ, साठ और फिफ्टी सिक्स, गैप कितना है फोर का, ये ज़्यादा है एवरेज से। अगले पांच नंबर पे प्लस फोर, एवरेज की टर्म में, वैल्यू की टर्म में क्या होगा, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी विथ प्लस साइन, पाँच तीन आठ हो गए, अगले कितने बचे, तीन नंबर मेरे बचे। अब टोटल वैल्यू मुझे यहाँ पे देखनी है, यहाँ पे वैल्यू जो है इसमें जितना भी हमारा डेविएशन है वो नेट जीरो होना चाहिए। तो यहाँ पे माइनस ट्वेल्व है, यहाँ पे प्लस ट्वेंटी है। यहाँ पे मैं क्या लिखूँ कि इनका जो ओवरऑल प्लस माइनस है वो नील डेविएशन मुझे दे। तो आठ कम पड़ रहा है, माइनस एट यहाँ पे लिख देते हैं। Minus eight, minus twelve, minus twenty और प्लस ट्वेंटी वो टोटल जीरो हो जाएगा। मतलब ये जो बचे हैं इनमें डेविएशन ओवरऑल से आठ कम होना चाहिए वैल्यू की टर्म में। तो वैल्यू कैसे देखें, तीन जो अपने आखिरी के बचे हैं, नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ, इनको ए बी सी मान लो, कुछ भी एक्स वाई जेड कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पे A plus B plus C, A B C ले रहा हूँ, इनका एवरेज है, मतलब तीन से डिवाइड करना था। राइट हैंड साइड पे ग्रुप का एवरेज है फिफ्टी सिक्स, उसमें तीन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो वैल्यू मिल गई, लेकिन इस वैल्यू में मुझे आठ घटाना है, इतना होना चाहिए। ये है हमारी सही वैल्यू इन तीनों की जो होगी। अब यहाँ पे कुछ कंडीशंस दी हैं कि जो नौवां नंबर है वो तीन ज़्यादा है ग्यारहवें से और दसवां नंबर एक ज़्यादा है ग्यारहवें से। इसका मतलब यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ ए जो है वो सी प्लस थ्री, बी जो है वो सी प्लस वन और सी तो एज इट इज़ रहने वाला है। इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन मतलब डेढ़ सौ हो जाएगा, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, अट्ठारह उसमें जोड़ना है और आठ घटाना है, तो अट्ठारह में से पहले आठ घटा दो दस बचेगा, डेढ़ सौ में दस जोड़ दोगे एक सौ साठ, वन सिक्स जीरो, ये आ गया। यहाँ पे होगा थ्री टाइम्स सी प्लस तीन और एक चार बराबर है एक सौ साठ के, तो थ्री सी की वैल्यू आ रही है वन फिफ्टी सिक्स, सी की वैल्यू आ गई फिफ्टी टू। मतलब अगर यहाँ पे नाइन्थ नंबर था, कलर चेंज कर देते हैं, इससे लिख लेते हैं, नाइन्थ नंबर था, टेंथ था और इलेवेंथ था, तो ग्यारहवा भी हमने निकाला बावन है, दसवां क्या था बावन से एक ज़्यादा था मतलब तिरपन, नौवां क्या था ग्यारहवें से तीन ज़्यादा था मतलब पचपन। तो नाइन टेन इलेवन तीनों की एक्चुअल वैल्यू मुझे पता चल गई। अब एवरेज निकालना है नाइन्थ और इलेवेंथ नंबर का, नाइन्थ और इलेवेंथ का एवरेज निकालना है। तो फिफ्टी टू अगर मैं एज्यूम कर लूँ, फिफ्टी टू, उसके बाद डेविएशन कितना आ रहा है, यहाँ पे तीन ज़्यादा है, डिवाइड किससे करेंगे, दो नंबर है, तो fifty two plus one point five, fifty three point five, option number A हो जाएगा मेरा correct. Question number fourteen, radii of two concentric circle बारह और तेरह दी हुई है, ए बी डायमीटर है बड़े सर्कल की और बी डी टेंजेंट है स्मॉलर सर्कल पे। तो उसका तो पहले डायग्राम बना लेते हैं। ये बाहर वाला सर्कल हो गया, ये अंदर वाला सर्कल एज्यूम कर लेते हैं, इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं, दोनों को हमें कॉन्सेंट्रिक रखना है। एज्यूम करते हैं कि ये कॉन्सेंट्रिक है।
अब डायमीटर बनानी है बड़े वाले सर्कल की, दोनों के सेंटर से पास होता हुआ चलेगा और इस पॉइंट से यहाँ पे एक टेंजेंट मुझे बनाना है। अब यहाँ पे वैल्यू लिख लेते हैं, ये ए है, ये बी है और ये डी है, इतना मुझे दिया है। ए डी मुझे निकालना है, ए से लेके डी। अगर मैं इसे कनेक्ट कर दूं पहले और इस पॉइंट से इसके सेंटर को कनेक्ट कर देते हैं, इतनी चीज़ें हैं जो हम यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। अब देखते चलते हैं क्या क्या दिया है। एक तो सेंटर से टेंजेंट टच हो रही है तो ये हो जाएगा 90 डिग्री का एंगल। छोटे वाले की रेडियस 12 है, बड़े वाले की रेडियस 13 है, तो 12 13 और 5 का ट्रायंगल बनेगा, right angle triangle. D B length 5 हो गई, लेकिन मुझसे उन्होंने पूछा है ए डी लेंथ क्या होगी। अब ए डी लेंथ निकालने के लिए यहाँ पे ए से लेके इस पॉइंट तक ये तो 13 होने वाला है, ये 12 है, लेकिन और भी कोई और कोई चीज़ यहाँ पे पता नहीं है हमें, है ना। ये 13 है, ये 12 है और कुछ भी नहीं पता है। तो ए डी लेंथ निकालने के लिए एक चीज़ जो यहाँ पे कर सकते हैं, बी से लेके डी, अगर इस इसे मैं और आगे एक्सटेंड कर दूं यहाँ पे इस सर्कल पे टच होते हुए और इसे यहाँ से कनेक्ट कर दूं, तो ए बी डायमीटर है, सरकमफ्रेंस पे कितना एंगल बनाएगा वो 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, ये मुझे पता चल गया। अब बड़ा वाला जो राइट एंगल ट्रायंगल है और ये छोटा वाला राइट एंगल ट्रायंगल है, ये दोनों आपस में सिमिलर हो जाएंगे। प्लस ये जो है मिड पॉइंट है इस लाइन पे, तो ये भी इसका मिड पॉइंट होगा, पैरेलल होगा वो। मिड पॉइंट थ्योरम के हिसाब से अगर ये वाली लेंथ 12 है तो ये वाली जो लेंथ टोटल होगी वो 24 होनी चाहिए। मिड पॉइंट थ्योरम लगा रहे हैं, उसके बाद सिमिलैरिटी लगा रहे हैं। दूसरी एक चीज़ और प्रॉपर्टी यहाँ पे दिख रही है, इस पॉइंट को अगर मैं एम नाम दे दूं, एम से लेके बी बड़े वाले सर्कल का कॉर्ड है, सेंटर से उस कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉप हो रहा है तो वो उसे बराबर के हिस्सों में बांटेगा, तो डी बी अगर 5 है तो एम डी भी मेरा 5 होगा। अब एम ए डी ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, बेस पता है, हाइट पता है, हाइपोटेनस निकालना है, तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। तो 24 का ए डी, ए डी का स्क्वायर बराबर होगा 24 का स्क्वायर 576, 5 का स्क्वायर 25, ये हमें देगा 25 जोड़ के और एक मतलब 601। ए डी स्क्वायर की वैल्यू 601 आ रही है, इसका मुझे अंडर रूट अब लेना है। तो एक चीज़ अगर मैं देखूं यहाँ पे ऑप्शंस हम देख लेते हैं, 24, 25, 17 और 23। अगर 601 को मैं देखूं, सबसे बड़ा स्क्वायर इसके नज़दीक कौन सा होगा, इससे बड़ा वो जाएगा 625, मतलब 25 का स्क्वायर, तो 25 से तो वैल्यू कम आनी है, सी ऑप्शन नहीं हो सकता। दूसरी बात, इससे और 601 के करीब और कौन सा है, 576, 24 का स्क्वायर, उससे वैल्यू बड़ी होनी चाहिए, 24 से बड़ी होनी चाहिए, मतलब बी नहीं होगा, डी नहीं होगा, एकमात्र ऑप्शन बचता है ए। इस पॉइंट के बाद आपको यहाँ पे स्क्वायर रूट इसका नहीं निकालना है, ऑप्शंस का हम यहाँ पे यूज करेंगे, क्योंकि मुझे पता है इसका जो नियरेस्ट है बड़ी वैल्यू 25 का स्क्वायर, छोटी वैल्यू 24 का स्क्वायर, तो उसके बीच में ही ये आएगा। ऑप्शन में एक ही ऐसी पॉसिबिलिटी है।
क्वेश्चन नंबर 15, एक ट्रेन है, उसकी स्पीड दे रखी है, इतने सेकंड में वो एक पोल को क्रॉस करती है, तो यहाँ से हम ट्रेन की लेंथ निकाल सकते हैं। स्पीड हो जाएगी 81 डिवाइडेड बाय 2, सेकंड में दिया है तो मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके 24। सिंप्लीफाई करें तो ये 9 से 9 बार, 9 से 2 बार, 2 और 2 4, तो ये हो जाएगा 6 बार, ये दोनों कट गए। सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी इंटू नाइन, two seven zero metres. Train की लेंथ मुझे यहाँ पे मिल गई। और ब्रिज की लेंथ है 450। अब यहाँ पे दो तरीके हैं, या तो आप दोनों को ऐड करके उसके बाद फिर वापस से ये फॉर्मूला लगा दीजिए, या फिर यहाँ पे हम प्रोपोर्शनैलिटी भी देख सकते हैं। Distance is equal to speed into time होता है, स्पीड दोनों केस में सेम रहने वाली है तो डिस्टेंस टाइम के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो जो बड़ा वाला डिस्टेंस है वो कितना होगा, 450 प्लस 27, तो ये 45 और 270, इसे जोड़ दें तो 7, 2 और 7, 720 तो ये हो गया। डिवाइड कर दें, ओरिजिनल कंडीशन क्या थी 270 मीटर की। टाइम, ऊपर वाले का टाइम मुझे निकालना है, नीचे वाले का टाइम मुझे ऑलरेडी दिया हुआ है 24। तो इक्वेशन ना बना के डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी यूज करके मैं इसे निकाल सकता हूँ। 0 कट जाएगा, 9 से 3 बार, 9 से 8 बार, 3 से ये 8 बार, एट एट ज़ा sixty four, option number D answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16, ये एक्सप्रेशन दिया हुआ है, x की वैल्यू 1 से ज़्यादा होनी चाहिए और ये निकालना है, मतलब बड़ी पावर से छोटी पावर की तरफ मुझे जाना है। 727 दिख रहा है, स्क्वायर, स्क्वायर रूट निकालना होता है तो प्लस माइनस देखते हैं कुछ करके, तो 727 नियरेस्ट मुझे क्या स्क्वायर दिख रहा है, 729, 9 का क्यूब होता है और 27 का स्क्वायर होता है, तो दोनों तरफ मैं प्लस 2 कर रहा हूँ यहाँ पे। तो जब इसका होल स्क्वायर बनाएंगे तो ये मुझे देगा यहाँ पे x square plus one upon x square का होल स्क्वायर बनेगा 27 का स्क्वायर, मतलब सिंपली अभी 27 लिख लेते हैं, ये वैल्यू मिलेगी यहाँ पे। तो दोनों तरफ प्लस टू प्लस टू यहाँ पे किया, ये बन गया 27 का स्क्वायर, ये बन गया x square plus one upon one upon x square का होल स्क्वायर। तो इतना वैल्यू डायरेक्ट लिख ली। अब माइनस पे चलना है, नेक्स्ट, अ, कुछ देखना पड़ेगा। यहाँ पे अगर मैं माइनस टू कर दूं, यहाँ पे माइनस टू कर दूं, तो ये मेरा बन जाएगा x minus one upon x, ये बन जाएगा 25, अंडर रूट लेंगे 5, x minus one upon x की वैल्यू आएगी 5, option number D. Question number 17, greatest value निकालनी है बी की सच that ये नंबर कंप्लीटली डिविजिबल है 11 से, और कंडीशन यहाँ पे उन्होंने एक और दे दी है कि ए जो है वो बी से बड़ा होना चाहिए। देखते हैं इस कंडीशन का क्या मतलब है। पहले तो 11 से डिविजिबिलिटी है तो plus minus plus minus alternate हम करते चलेंगे। लेफ्ट ये सबसे कोने वाले डिजिट से यहाँ से शुरू करते हैं, इसको प्लस मानते हैं, तो बी 6 और 0, 6 प्लस बी।
माइनस फिर आठ ए और तीन, आठ तीन ग्यारह प्लस ए, ये आना चाहिए या तो जीरो या ग्यारह का कोई मल्टीपल, ग्यारह बाईस कुछ भी। इसे अगर देखें यहाँ पे तो b माइनस ए, ये माइनस ऑफ इलेवन है तो माइनस फाइव बराबर होगा, पहले अगर मैं ज़ीरो को कंसिडर करूँ तो b माइनस ए पाँच के बराबर आ रहा है। अब यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन ये वाली कंडीशन अब दिक्कत दे रही है कि a जो है वो बड़ा होना चाहिए, तो यहाँ पे तो b बड़ा हो रहा है तभी ये पॉजिटिव आ रहा है, इसका मतलब जो ज़ीरो लिया है वो सही नहीं है। अगला क्या ले सकते हैं मल्टीपल उसका, अगर मैं ग्यारह को कंसिडर करूं तो ग्यारह के केस में क्या होगा, b माइनस ए बराबर हो जाएगा ग्यारह में पाँच जुड़ के सोलह। यहाँ पे भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे भी b बड़ा हो रहा है, इसका मतलब अगर मैं पॉजिटिव वैल्यू ले रहा हूँ तो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, तो मैं क्या करूँगा, नेगेटिव वैल्यू लूंगा कि मुझे ऐसा नंबर चाहिए जो ग्यारह से डिविजिबल हो, तो अगर ग्यारह डिविजिबल होता है तो माइनस इलेवन भी डिविजिबल होता है, तो मैं माइनस वाली वैल्यूज कंसिडर करना शुरू करूंगा। अब मैं ले रहा हूँ माइनस इलेवन, तो जब मैं माइनस इलेवन लूंगा तो मेरी कंडीशन बनेगी b minus a minus eleven और प्लस फाइव मुझे देगा माइनस ऑफ सिक्स। अब ये पॉसिबल है, a अगर बड़ा है तभी ये नेगेटिव देगा। इसी को अगर मैं रीअरेंज करके लिखूं तो a माइनस बी बराबर हो जाएगा छः के। ये मुझे इक्वेशन मिल गई। अब उन्होंने बोला है कि b की वैल्यू ग्रेटेस्ट होनी चाहिए, तो ग्रेटेस्ट होने के लिए क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं वो मैं यहाँ पे लिखता चलता हूँ। A की वैल्यू, अब ये सब सिंगल डिजिट लेंगे, a की वैल्यू अगर नौ है तो b की वैल्यू तीन होनी चाहिए, a की वैल्यू अगर आठ है तो b की वैल्यू दो होनी चाहिए, a की वैल्यू अगर सात है तो b की वैल्यू एक होनी चाहिए। ऐसी पॉसिबिलिटीज़ बनेंगी, लेकिन मुझे चाहिए कि b ग्रेटेस्ट रखना है। B ग्रेटेस्ट कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है, तो b की वैल्यू तीन होनी पड़ेगी, a की वैल्यू नौ होनी पड़ेगी। B का पूछा है तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, कोई ट्रेडर है, उसने 640 किलो चावल खरीदे, कुछ हिस्सा उसने 20% प्रॉफिट पे बेचा और बचा हुआ 5% लॉस पे बेचा। ओवरऑल उसको 15% का प्रॉफिट हो रहा है पूरे के पूरे ट्रांजैक्शन पे। कितना चावल उसने 5% के लॉस पे, एलिगेशन यहाँ पे लगाना है, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस फाइव परसेंट पे कुछ हिस्सा बेचा, ओवरऑल कितना प्रॉफिट हो रहा है 15% का, बाकी का हिस्सा 20% पे था। डिस्टेंस देखें, माइनस फाइव से फिफ्टीन जाएगा 20 का, मतलब वेट चला जाएगा यहाँ पे 20। 15 से 20 गैप कितना है 5 का, तो वेट चला जाएगा यहाँ पे 5। दोनों वेट को सिंप्लीफाई कर लेंगे तो ये एक, ये चार, वन इस टू फोर का रेशो ये फॉलो करेंगे। 640 टोटल है, मतलब 5 यूनिट करस्पॉन्ड करता है 640 को, तो हमें निकालना है किसका, 5% लॉस वाले का, मतलब एक वाला हिस्सा निकालना है। एक किसे करस्पॉन्ड करेगा, 5 से डिवाइड करेंगे तो 12 बार और फिर यहाँ पे 8 बार, 128। ऑप्शन नंबर ए होगा यहाँ पे करेक्ट।
Question number 19, x minus one upon x की वैल्यू 1 दी है और x to the power 8 की वैल्यू यहाँ पे निकालनी है। कम पावर से ज़्यादा पावर की तरफ जाना है। पिछले वाले सवाल में मेरे ख्याल से ऊपर एक 16 या 17 ऐसा कुछ था, वहां पे ज़्यादा पावर से कम पावर की तरफ आ रहे थे, यहाँ पे कम पावर से ज़्यादा की पावर है, तो स्क्वायर करते चलेंगे क्योंकि इवन है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। इस वाली एक्सप्रेशन को स्क्वायर अगर हम करेंगे तो ये देगा x square plus one upon x square minus two देगा इक्वल टू वन, तो माइनस टू उस तरफ ले जाऊंगा तो मुझे दे देगा 3। ठीक, स्क्वायर हो गया। एक बार और स्क्वायर कर दूं तो फोर्थ पावर मिल जाएगी, तो x to the power four plus one upon x to the power four, अब की बार यहाँ पे रहेगा प्लस ऑफ टू, उस तरफ जाके माइनस टू हो जाएगा, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस टू सेवन, फोर तक पहुंच गया, आठ पे जाना है, एक बार और स्क्वायर कर देता हूँ, x to the power eight plus one upon x to the power eight plus two बचेगा, उस तरफ जाके माइनस टू हो जाएगा, सेवन सेवन ज़ा forty nine minus two forty seven. Option number C correct. A train is to cover 370 kilometres एक यूनिफॉर्म स्पीड पे। 100 किलोमीटर चलने के बाद ट्रेन की स्पीड 5 किलोमीटर प्रति घंटे से कम हो जाती है नॉर्मल स्पीड से, कुछ टेक्निकल फॉल्ट की वजह से। इसकी वजह से ट्रेन 36 मिनट लेट हो रही है। हमें निकालना है नॉर्मल स्पीड क्या होगी। अब ऐसे सवाल में अगर यहाँ पे आप देखें स्पीड का कोई रेशो नहीं दिया है, तो जो भी यहाँ पे पहले नॉर्मल चीज, जो भी यहाँ पे टाइम में डिफरेंस आ रहा है वो किसकी वजह से आ रहा है, जब 100 किलोमीटर चलने के बाद ट्रेन में खराबी आई उसके बाद, मतलब जो हम काम करेंगे 270 किलोमीटर पे करेंगे। अब स्पीड का रेशो नहीं दिया इन्होंने, एक स्पीड को एज्यूम करना पड़ेगा जो भी उसकी ओरिजिनल होगी, नई स्पीड हो जाएगी x minus five. इस वजह से यहाँ पे अब बनाना पड़ेगा हमें इक्वेशन, तो इक्वेशन को लिख लेते हैं। डिस्टेंस क्या है 270, टाइम की टर्म्स में यहाँ पे बना रहे हैं क्योंकि डिफरेंस दिया है 36 मिनट का, तो ज़्यादा टाइम किस में लगेगा जब उसकी स्पीड कम हो चुकी होगी, x minus five minus करेंगे 270 divided by original speed x, time difference कितना आ रहा है 36 मिनट का। आवर्स में कन्वर्ट कर देते हैं क्योंकि सब कुछ किलोमीटर और आर में है, तो ये हो जाएगा six by ten, six by ten का मतलब थ्री बाय फाइव, तो इसे ठीक से लिख देते हैं थ्री बाय फाइव सिंप्लीफाई करके। अब ये इक्वेशन आ गई मेरे सामने। अब यहाँ पे दो ऑप्शन बचते हैं, या तो इस पॉइंट के बाद क्वाड्रेटिक बना के मैं सॉल्व करूं, क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, या फिर सवाल में उन्होंने पूछा है सामान्य गति क्या थी, उस स्पीड को ही हमने x माना हुआ था, यही हमारा यहाँ पे वेरिएबल है।
ऑप्शंस का यहाँ पे हम यूज करेंगे, तो ये है बेस्ट। यहाँ पे जब भी इस तरह की इक्वेशन बने, जो वेरिएबल है वही पूछा गया हो, ऑप्शन में दिया ही होगा सही आंसर उसमें, तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे बजाय क्वाड्रेटिक बना के उसे सॉल्व करने के। अब वैल्यू पुट करने में थोड़ी सी स्मार्टनेस यहाँ पे हम दिखाएंगे। अगर मैं 48 लूंगा तो ये बन जाएगा मेरा 43। 43 के बाद फिर ये कुछ भी डिवाइड होता नहीं दिखेगा, डिवीजन में मुझे 5 चाहिए, तो ये तो नहीं होता दिख रहा क्लियरली। अब 45 अगर है तो यहाँ पे 40 और यहाँ पे हो जाएगा वो 45, तो कुछ सिंप्लीफाई मुझे करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। अगर 40 को मैं लूँ तो यहाँ हो जाएगा 35, 35 फिर ये सिंप्लीफाई होके नीचे 7 दे देगा, 7 तो कटेगा नहीं, तो 40 भी नहीं होना। 50 और 45, अब ये दो मेरे पास बचे, दो ऑप्शन बचे, कोई भी एक पुट कर दो, अगर उससे वैल्यू थ्री बाय फाइव आ गई तो वो सही है, नहीं आई तो सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। तो कोई सा भी ले लीजिए, चाहे ऑप्शन बी चाहे ऑप्शन डी। फॉर एग्जाम्पल अभी के लिए डी ले लेते हैं, 50 एज्यूम कर लेते हैं, तो इक्वेशन हमारी बन जाएगी 270 डिवाइडेड बाय 50 में से 5 घटाएंगे 45 माइनस 270 बटे 50, ये बराबर होनी चाहिए थ्री बाय फाइव के। अब इसे सिंप्लीफाई करें तो ये तो ज़ीरो कट गया, आ, 9 से ये जाएगा और 9 से ये 5 बार, thirty minus twenty seven three, नीचे 5 आ रहा है, तो left hand side right hand side दोनों इक्वेट हो गए। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हो जाएगा हमारा सही। अगर यहाँ पे थ्री बाय फाइव ना आता, कुछ और आता, इक्वेशन हमारी सेटिस्फाई ना होती, तो ऑप्शन बी ऑटोमेटिकली सही हो जाता। इसलिए दो ऑप्शन एलिमिनेट कर लो, बाकी दो में से कोई भी एक पुट करो, अगर आ गया तो वही आंसर है, नहीं आया तो दूसरा वाला ऑप्शन आंसर है। क्वेश्चन नंबर 21, दो इक्वल सम है, उन्हें आपने लेंट, उन्हें आपने दिया सिंपल इंटरेस्ट 6% पर एनम और 10% पर एनम, इंटरेस्ट रेट अलग अलग है। पहला वाला 2 साल पहले आप बाद में लेटर आपने रिकवर किया और अमाउंट दोनों केस में 1105 आ रहा है। प्रिंसिपल भी सेम है, अमाउंट भी सेम है। ऐसा कब पॉसिबल है? प्रिंसिपल भी सेम है, अमाउंट भी सेम है और परसेंटेज रेट आपका अलग अलग है, मतलब इंटरेस्ट दोनों का हमें यहाँ पे इक्वेट कर देना है, वहीं से हमें कुछ ना कुछ हिंट मिलेगी। तो अगर टाइम मुझे चाहिए, इंटरेस्ट मुझे पार्ट इक्वेट करना है। यहाँ पे क्या था, 6%, कितने टाइम के लिए, 2 साल ज़्यादा इससे, तो टोटल टाइम अगर मैं एक्स मान लूँ तो उसमें 2 ज़्यादा बराबर 10% टाइम एक्स, परसेंटेज साइन तो दोनों तरफ से कट जाएगा, इसे इसी पॉइंट पे हटा देते हैं। ये हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस ट्वेल्व बराबर होगा टेन एक्स के, छः इधर जाएगा 4, मतलब एक्स की वैल्यू मुझे मिल जाएगी 3, 3 ईयर्स। एक्स की वैल्यू मुझे मिल गई 3 साल। तो 10% को आपने 3 साल के लिए रखा, 6% को आपने थ्री प्लस टू फाइव ईयर्स के लिए रखा, तो दोनों वहाँ पे इक्वेट हो जाएंगे। अब हमें निकालना है कितना सम था, मतलब प्रिंसिपल ओरिजिनल कितना था। तो चाहे छः परसेंट वाला ले लो, चाहे दस परसेंट वाला ले लो, कोई सा भी ले लो। अमाउंट है वन वन जीरो फाइव, प्रिंसिपल है। अब इंटरेस्ट अगर मैं टेन परसेंट ले लूँ तो टेन परसेंट तीन साल के लिए मतलब तीस परसेंट का इफेक्टिव रेट देगा, तो तीस परसेंट है, अमाउंट में कन्वर्ट करना है तो वो देगा one thirty divided by hundred, zero cut जाएगा। अब नंबर तो नेचुरल है तो तेरह इससे कटना चाहिए, देख लेते हैं। थर्टीन से नौ बार में एक सौ सत्तर आ जाता है तो आठ बार में एक सौ चार, तो छः और पाँच पैंसठ बचेगा तो पाँच बार में जाएगा, तो दस मल्टीप्लाई होके आठ सौ पचास, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, वापस से ट्रिग्नोमेट्री बेस सवाल आ गया। Three sec theta plus four cos theta minus four root three zero के बराबर है, थीटा एक्यूट एंगल है और थीटा की हमें वैल्यू निकालनी है। अब यहाँ पे दिख रहा है मुझे रूट थ्री, ये वाली कॉस की टर्म है, ये कॉस का इनवर्स है। तो रूट थ्री कब आएगा कॉस में, जब एंगल थर्टी डिग्री हो, एक ही ऑप्शन है तो थर्टी डिग्री यहाँ पे पुट करके टेस्ट कर लेते हैं। Three multiply by cos thirty होता है रूट थ्री बाई टू, तो ये होगा two by root three plus four times cos है तो root three by two minus four root three दिया है, जीरो के बराबर आना चाहिए। ये रूट थ्री है तो यहाँ पे रूट थ्री हो जाएगा, इसे यहाँ से हटा देते हैं। ये टू है, यहाँ पे टू हो जाएगा, तो two root three, two root three, four root three minus करेंगे जीरो, मतलब थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री सही है, option number B. Question number twenty three, वापस से ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन, थोड़ा बड़ा सा दिख रहा है, चेक कर लेते हैं इसे भी। इसकी वैल्यू निकालनी है, सब यहाँ पे कांस्टेंट आ रहा है, तो tan forty five degree minus alpha cot forty five degree plus alpha, tan cot आ रहा है, दोनों में ऐड करेंगे तो नाइन्टी डिग्री आ रहा है, मतलब ये तो आपस में कट जाने वाले हैं। अब यहाँ पे पहले बेस देख लें तो बारह और सेवेंटी एट ये नब्बे हो रहा है तो ये भी आपस में कट जाएंगे। चौबीस और सिक्सटी सिक्स ये भी ऐड होके नब्बे दे रहा है, ये भी कट जाएंगे, मतलब डिनोमिनेटर भी वन हो जाएगा। तो यहाँ से वन माइनस ऊपर न्यूमरेटर वाला पार्ट देख लेते हैं, कॉस नाइनटीन और साइन सेवेंटी वन, सम नाइन्टी बनता है, मतलब इसे मैं लिख सकता हूँ साइन ऑफ सेवेंटी वन, तो ये हो जाएगा two sine seventy one. Second bracket में सेक नाइनटीन और cosec seventy one, sum again ninety degree बन रहा है, तो इसे मैं लिख सकता हूँ सेक कोसेक की टर्म में, ये हो जाएगा two times cosec seventy one. Sine seventy one cosec seventy one ये आपस में कट जाएंगे, तो यहां बचेगा one minus two into two four, ये देगा minus three, option number A.
Question number 24, a man and a woman working together can do a work in 66 days. उनकी वर्किंग एफिशिएंसी का रेशो भी दे दिया है, तो पहले इतना पार्ट देख लेते हैं। मैन की एफिशिएंसी अगर 3 यूनिट है तो वुमेन की एफिशिएंसी 2 यूनिट है। कंबाइंड एफिशिएंसी 5 यूनिट हो गई। कितने दिन काम किया? 66 डेज। तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा? 66 मल्टीप्लाई बाय 5, ये हो गया। अब in how many days 6 man and 2 women working together can do the same work. तो इनकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है। एक की, एक आदमी की एफिशिएंसी 3 है, 6 की कितनी होगी? 18। एक वुमेन की एफिशिएंसी 2 है, 2 की कितनी होगी? 4। दोनों को कंबाइंड जोड़ देंगे तो ये हमें देगा 22। ये एफिशिएंसी है, ये टोटल वर्क है, डिवाइड कर देते हैं 3 बार, मतलब 15। 15 दिन उन्हें लगेंगे उस काम को पूरा करने में। क्वेश्चन नंबर 25, ये अपना आखिरी क्वेश्चन। तो shopkeeper marks his good 30% higher than the cost price. Markup दिया है 30% का, डिस्काउंट दिया है 10% का। In order to earn 6.5% more profit, what discount percent should he allow on the mark price? दो कंडीशन है, तो पहले पहली कंडीशन को देख लेते हैं। मार्कअप इफेक्ट, मार्कअप 30% का है तो इफेक्ट क्या होगा? 130/100 मतलब 13/10, ये मार्कअप हो गया। और डिस्काउंट दिया 10% का, इफेक्ट क्या होगा? 9/10, मतलब ये मुझे देगा 117/100। तो ओरिजिनल पहली कंडीशन में क्या हो रहा है, उसका जो प्रॉफिट परसेंट है वो है 17% का, ये ओरिजिनल कंडीशन हो गई। लेकिन उसको 6.5% ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है, मतलब 17 से 6.5% ज़्यादा प्रॉफिट कमाना है, तो यहाँ पे इसमें जोड़ देंगे 6.5% को, ये हो जाएगा 3 और 3 23.5%। इतना प्रॉफिट उसे कमाना है, मार्कअप उसे वही रखना है, तो डिस्काउंट में वो क्या चेंज ले आए। वापस से एक बार मार्कअप इफेक्ट यहाँ पे लगा देंगे, ग्रीन से लिखते चलते हैं। मार्कअप तो सेम रहने वाला है 13/10, डिस्काउंट हमें निकालना है कितना परसेंट होगा, तो उसके इफेक्ट को अभी के लिए एक्स लिख लेते हैं, बराबर होगा। अब की बार S P upon C P क्या लिखें, जो उसे प्रॉफिट चाहिए उसके हिसाब से, तो 23.5% का उसे प्रॉफिट चाहिए, तो एस पी हो जाएगा 1 2 3, पॉइंट को नीचे कर देंगे, यहाँ पे 5 लिख देते हैं, यहाँ 10 और नीचे 100। ये मेरी क्वेश्चन बन गई। एक्स के लिए इसे मैं सॉल्व करूंगा तो 10 तो यहाँ से कट गया और 5 यहाँ से काट देते हैं ऊपर नीचे, ये 2 बार जाएगा, यहाँ पे 23 हो जाएगा तो 4 बार, फिर यहाँ पे ती-, 35 हो जाएगा तो 7 बार, ये हो जाएगा 20 बार।
अब तेरह से ये कटेगा क्या? अगर एक बार जाएं तो तेरह, ग्यारह और सात, हाँ नौ बार, ये भी कट जाएगा। X की जो वैल्यू आ रही है वो हो रही है नाइनटीन डिवाइडेड बाय ट्वेंटी। ये डिस्काउंट का इफेक्ट है, इफेक्ट है। डिस्काउंट कैसे देखेंगे? एक का डिफरेंस आ रहा है कितने पे, बीस पे, वन बाय ट्वेंटी क्या होता है, फाइव परसेंट, मतलब उसे अपना डिस्काउंट रखना चाहिए फाइव परसेंट अगर उसे twenty three point five percent profit कमाना है तो। तो जो हमने अपना इफेक्ट मेथड देखा था, मार्कअप इफेक्ट, डिस्काउंट इफेक्ट, अगर इसमें चीटिंग वीटिंग होती तो चीटिंग का इफेक्ट वो बराबर हो जाता है हमारे एसपी अपॉन सीपी के रेशो में। तो कंसेप्ट वाइज सारा क्लास में किया हुआ है, कुछ भी ऐसा सवाल नया नहीं था जिसमें हमें प्रॉब्लम आए। एक दो सवाल थे जिनमें थोड़ा सा कैलकुलेशन हमें लग सकता है या एक बार में हमें नहीं दिखेंगे। जैसे एक तो जो ज्योमेट्री वाला सवाल था जहाँ पे एडी लेंथ निकालनी थी, जहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना था, वो थोड़ा सा चैलेंजिंग सवाल था। इसके अलावा जो एवरेज वाला एक सवाल था जो लेंदी आते हैं, अगर उन्हें नॉर्मल तरीके से करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। तो डेविएशन मेथड वहाँ पे हमें थोड़ी सीखनी है। क्लासेस उस पर ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ, काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स करा चुका हूँ, तो अगर आपको डेविएशन समझने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप उन क्लासेस से वहाँ पे देख सकते हैं। एरिथमेटिक की बात हो या एडवांस की बात हो, एरिथमेटिक की पूरी प्लेलिस्ट अपलोड की हुई है चैनल पे, प्लेलिस्ट पे सेक्शन पे जाएंगे तो आपको एरिथमेटिक दिख जाएगा। एडवांस का पोर्शन अभी चल रहा है, ज्योमेट्री कंप्लीट करा चुका हूँ, मेंसुरेशन आधा हो चुका है। तो काफ़ी सारी चीज़ें जो हम पढ़ते हैं वही सब आती है, कुछ भी नया नहीं है, लेकिन एप्लीकेशन हमें दिखना चाहिए। एप्लीकेशन अगर नहीं दिखेगा तो फिर यहाँ पे हमें प्रॉब्लम आएगी। तो जो चीज़ें क्लासेस में पढ़ रहे हैं उन्हें रिवाइज कीजिए, उस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए। प्लस ऐसा कोई सवाल नहीं है जो यहाँ पे ऐसा मुश्किल हो, ना देखा हुआ हो या फिर जिसके पीछे का कंसेप्ट कभी पता ही ना हो, ऐसा कोई सवाल नहीं है। दूसरी बात, इस पर्टिकुलर शिफ्ट में डेटा डेटा इंटरप्रिटेशन का एक भी सवाल नहीं था, सारे के सारे अरिथमेटिक और एडवांस के ही सवाल हैं। तो आगे की शिफ्ट का नहीं पता, उन्हें देखेंगे जैसे सॉल्व करेंगे, पर इस वाली शिफ्ट में ये थोड़ी सी एक पेक्यूलियर प्रॉपर्टी दिखी, डीआई का कोई भी सेट नहीं था। तो इसी तरह से शिफ्ट वन और शिफ्ट टू, टू तो कर चुके थे। अगले वीडियोस में अगला पेपर हुआ था सोलह अगस्त का, तो सोलह अगस्त के शिफ्ट के पेपर्स को हम देखेंगे। इन सारे पेपर्स की जो लिंक है, जो पीडीएफ है, वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो सॉल्यूशन अगले पेपर के। Thank you.